नमः संस्कृत प्रियेभ्यः एतस्यां संस्कृत पाठशालायां समेषां स्वागतमस्तु। अद्यतन्यां कक्षायाम् अहमस्मि नारायण दत्तमिश्रः। संस्कृत की कक्षा में इन दिनों आप संख्याओं के साधारण और पूरणार्थक स्वरूपों के बारे में जान रहे हैं और साथ ही कर रहे हैं संख्याओं के इन स्वरूपों के साथ कुछ वाक्यों का अभ्यास भी। तो आज इस क्रम में संख्या 5 के संस्कृत प्रयोगों को अच्छे तरीके से जान लेते हैं। संख्या 5 के लिए संस्कृत में हम साधारण रूप से कहते हैं पंच, और यहाँ ध्यान दीजिए कि 5 शब्द के पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग स्वरूपों में कोई परिवर्तन नहीं होता, अर्थात सभी लिंगों में 5 के लिए संस्कृत शब्द होगा पंच। तो यह जान लेने के बाद आइए तीनों ही लिंगों में एक समान स्वरूप वाले पंच शब्द का कुछ वाक्यों के साथ प्रयोग कर लेते हैं। सबसे पहले 5 का पुल्लिंग में वाक्य प्रयोग कुछ यूं कर सकते हैं, हस्ते पंच नखाः भवन्ति, जिसका अर्थ है हाथ में 5 नाखून हैं। अब 5 इस संख्या का संस्कृत वाक्य प्रयोग स्त्रीलिंग में कुछ यूं कर सकते हैं, हस्ते पंच अंगुलयः अपि भवन्ति, जिसका अर्थ है हाथ में 5 अंगुलियां भी हैं। 5 का संस्कृत वाक्य प्रयोग नपुंसकलिंग में हम कुछ यूं कर सकते हैं, हस्ते मुख्यतः पंच पर्वाणि अपि सन्ति, जिसका अर्थ है हाथ में मुख्यतः 5 पर्व या संधियां भी हैं। यहां ध्यान दीजिए, संस्कृत में 3 या उससे अधिक की संख्या को हम बहुवचन कहा करते हैं, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, बहु अर्थात बहुत, जहां 2 को हम बहुत नहीं कह सकते। यह और बात है कि संसार की अधिकतर भाषाएं एक वचन के बाद यानी सिंगुलर के बाद प्लूरल ही मान लेती हैं, जहां 2 इस संख्या को भी बहुवचन मान लिया जाता है। ऐसे में संस्कृत के एकवचन, द्विवचन और बहुवचन की वैज्ञानिकता स्पष्ट ही है। खैर, इस बारे में हम आप सभी को विस्तार से बताएंगे। तो संस्कृत में बहुवचन के सिद्धांत को जान लेने के बाद अब आप समझ ही गए होंगे कि बालकाः, बालिकाः, स्थानानि जैसे शब्दों के साथ 3 या उससे अधिक संख्याओं का प्रयोग कर लिया जाए तो व्यक्ति भ्रम की स्थिति से निकल सकता है। अर्थात पंच बालकाः, पंच बालिकाः, पंच स्थानानि, इन जैसे प्रयोगों में पंच इस संख्या का प्रयोग किया जाना अत्यावश्यक है, यह सिद्ध हुआ। अब बढ़ते हैं आगे। यदि संख्या 5 की पूर्णार्थकता बतानी हो तो हम पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग के भेदों के साथ कुछ यूं कहेंगे। जैसे 5 की पूर्णार्थकता को हम हिंदी में कहते हैं पांचवां या पांचवीं, जिसे संस्कृत में कहेंगे पुल्लिंग में पंचमः, स्त्रीलिंग में पंचमी और नपुंसकलिंग में पंचमम।
यहां ध्यान रखना है कि पंचमी के स्थान पर गलती से प्रथमा आदि की तरह पंचमा यह प्रयोग नहीं करना है। तो आइए 5 इस संख्या के पूरणार्थक स्वरूपों को पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग के क्रम से वाक्यों द्वारा कर लेते हैं अब अभ्यास। भारत के पांचवें राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद थे। इसे sanskrit में कहेंगे भारतस्य पंचमः राष्ट्रपतिः फखरुद्दीन अली अहमद इत्यसौ आसीत्। पंजाब जहां 5 नदियां बहती हैं, इसे sanskrit में कहेंगे पंजाब राज्यम यत्र पंच नद्यः प्रवहन्ति। जनसंख्या की दृष्टि से पाकिस्तान का स्थान पांचवां है। इसके लिए sanskrit वाक्य कुछ यूं होगा, जनसंख्यायाः दृष्ट्या पाकिस्तानस्य स्थानं पंचमम् अस्ति। तो आज आप सभी संख्या 5 के साधारण और पूरणार्थक शब्दों के sanskrit स्वरूप से हुए परिचित। अब sanskrit पाठशाला की अगली कक्षा में जानेंगे अगली संख्या के साधारण और पूरणार्थक शब्दों के sanskrit स्वरूप के बारे में। तब तक के लिए मुझे दीजिए अनुमति। नमो नमः।
अभ्यास करते रहने।